हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का chart of the week video में। दोस्तों आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दो ऐसे स्टॉक जिसमें है रिवर्सल। दो स्टॉक क्यों? Because of आपको पता है अभी दिवाली फंक्शन है, तो इसलिए आपको मैं एज ए दिवाली आपको दो स्टॉक डिस्कस करूंगा। और सबसे पहले आप सभी को धनतेरस की बहुत बहुत शुभकामनाएं और एडवांस में आपको हैप्पी दिवाली। तो सबसे पहले हम स्टॉक डिस्कस करने से पहले हम देख लेते हैं मार्केट का क्या व्यू है, निफ्टी bank nifty और ओवरऑल व्यू। तो आप देखोगे कि डाउ जोन ये वीकली चार्ट है, डाउ जोन का वीकली चार्ट आप देखोगे तो ये आपको यहाँ पे दिखा देगा कि लोअर लो बनाता रहा था डाउन ट्रेंड। और अभी देखिए रिसेंटली जहाँ से ये कोविड के टाइम ब्रेकआउट हुआ था, जो कोविड के पहले के हाई थे और उसका ब्रेकआउट, और वहीं पे ये रिटेस्ट के लिए आ गया। और ये वीकली चार्ट पर 200 डेज की EMA के नीचे भी एक बार आया था और अब फिर उसके ऊपर सस्टेन हो गया। तो आप देखोगे कि ये ब्रेकआउट रिटेस्ट वाला काफ़ी ये फॉर्मूला अच्छा काम करता है। और दूसरा आप यहाँ पे देख रहे हो कि डेली के चार्ट पर यहाँ पर डबल बॉटम बना, प्राइस ऊपर गया नीचे, दोबारा फिर ये डबल बॉटम बना, डबल बॉटम के बाद यहाँ पर ये थोड़ा सा इसने परेशान किया जब ब्रेकआउट लेवल, और इसके पास थोड़ा सा बार बार सपोर्ट लेकर और फाइनली इसमें ब्रेकआउट देखने को मिला। तो इमीडिएटली आपके टारगेट रहेंगे ये 200 डेज के EMA के वीकली डेली के चार्ट पर। और ये एक अच्छा है यहाँ पर रेजिस्टेंस लेवल भी है, तो ये डाउ जोन का ये जो लेवल है 32,000 से लेकर 32,500, तो आपको इसको भी ट्रैक करना है क्योंकि इसी के अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि एक बार इसमें फॉल होता है तो फिर हमारे निफ्टी bank nifty में भी फॉल आ जाता है। तो अगर हम बात करें अभी निफ्टी के चार्ट की, तो निफ्टी के चार्ट अगर आप देखोगे तो ये आपको अभी इसमें देखिए एक अच्छा यहाँ पर ये वन साइड फॉल हुआ था, ऊपर गया, रिट्रेस किया और फिर ये ऊपर साइड। तो अब ये जो इसका टारगेट है ये इमीडिएटली यही टारगेट है इसके 17,750 से लेकर ये करीब 17,900 तक। तो ये अगर मंडे को लग रहा है कि जैसे अभी डाउ जोन्स फ्राइडे में अच्छा मूव आया तो इसमें गैप अप ओपन हो सकता है। तो अगर इसमें बड़ा गैप अप ऑलरेडी हो जाए और प्राइस आपको ये दिखाई दे 17,800 से, तो फिर वहाँ पे एकदम आप अग्रेसिव बाइंग ना करें, वहाँ पर वेट वॉच करना पड़ेगा क्योंकि फिर इसमें एक देखिए मूवमेंट बाकी है, मान लीजिए यहाँ तक जाता है और उसके बाद फिर ये प्राइस दोबारा फिर ये जो ब्रेकआउट लेवल था तो यहाँ पर ये टेस्ट आ सकता है करीब करीब ये 17,400 के आसपास। तो ये फिर लेवल इंपॉर्टेंट रहेगा, अगर इसको IRI बनाना है तो ऐसे ही ये चलना है। अगर वन साइड ऐसे चलेगा तो फिर वो कभी भी नीचे गिर सकता है, तो इस बात का आप जरूर ध्यान रखें। और वैसे भी क्योंकि अभी नेक्स्ट वीक में अभी सिर्फ तो एक तो मोड ट्रेडिंग है और उसके बाद सिर्फ दो ही ट्रेडिंग सेशन है एक्सपायरी में, तो ये एक्सपायरी शायद थोड़ा सा अभी बुलिश मूवमेंट ही रहने के चांसेस है ऊपर की साइड में ही। उसके बाद नेक्स्ट एक्सपायरी में फिर देखना पड़ेगा।
और bank nifty की बात करें तो bank nifty में भी आपको देखिए यहाँ पर, तो bank nifty as compare Nifty के काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग है, बट यहाँ पर भी अभी वही लेवल पास में आ रहे हैं कि ये देखिए यहाँ से भी ये बिल्कुल अभी रेजिस्टेंस पास में आ रहा है। ये जो रेजिस्टेंस लेवल है 41,500 से लेकर 41,900 में ऑलमोस्ट 42,000 तक। तो ये जब ये 500 पॉइंट का बिल्कुल रेजिस्टेंस एरिया रहेगा अगर, तो यहाँ पर भी ध्यान रखना है कि अगर बड़ा गैप ओपन हो जाए तो फिर वहाँ पर आपको अलर्ट जरूर रहना है इस लेवल पर, क्योंकि इसमें भी फिर एक प्रॉफिट बुकिंग जरूर आ सकती है। तो ये तो था निफ्टी bank nifty का शॉर्ट में एक व्यू या नेक्स्ट वीक के लिए व्यू। तो अब बात कर लेते हैं जो हमारा एक फर्स्ट स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक या फिर chart of the week stock आप कह सकते हो इसको। तो ये हमारा chart of the week stock first stock है कैमलिन फाइनेंस। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो अगर सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ढेर सारा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिए, क्योंकि आपके साथ मैं वीडियो शेयर करता रहता हूँ। तो आगे भी और वीडियो शेयर करूँगा, आगे swing trading स्ट्रेटजी भी डिस्कस करूँगा। तो इस चार्ट में आप देखिए कि यहाँ पर, और ये जो स्टॉक है, ये स्टॉक देखिए जो हमारा chart of the week strategy है, ये बिल्कुल यहाँ से निकल कर आया। तो क्योंकि इसमें मैंने आपको प्राइस एक्शन सीक्रेट और यहाँ पर आपको इसमें एक स्कैनर भी बताया था वो वॉल्यूम से रिलेटेड कैसे, तो ये उसी स्कैनर से ये स्टॉक निकला है। तो अगर आपने अगर इसको नहीं ज्वाइन किया तो देख ले सकते हो। तो इसमें आप, क्योंकि अभी जो हमारे हैं ये सभी में यहाँ पर डिस्काउंट चल रहा है, जो भी कोर्स है स्विंग ट्रेडिंग स्ट्रेटजी वाला कोर्स और ये master trader zero will become, इसमें बिल्कुल A to Z है। तो ये आप कोर्स देख सकते हो, इसमें सभी में 60% ऑफ है और आपको कूपन कोड यूज़ करना है। वैसे तो उसमें ऑटोमेटिक आ जाएगा वहाँ पर कूपन, तो ये जरूर अप्लाई हो जाएगा आपका दिवाली। तो ये कूपन का नाम है दिवाली, तो आप देख सकते हो। तो अब बात करते हैं स्टॉक की। स्टॉक में देखिए इस स्टॉक में अगर देखोगे कि तो वीकली चार्ट पर ये जो 200 डेज की मूविंग के ऊपर अभी निकला ही है, लास्ट वीक निकला गया, यहाँ पे ये क्रॉस किया था, एक और ऊपर गया फिर नीचे, और अब फिर ये चलने की तैयारी कर रहा है। तो इसमें एंट्री कैसे करनी है, इसमें एंट्री करनी है 141 के ऊपर अगर ये निकलता है तब एंट्री कीजिए, या अगर आपको नीचे ये मिल जाता है दोबारा फिर 130 के आसपास तो वहाँ पे भी कर सकते हो। तो करंट प्राइस पर आपको थोड़ा वेट करना है इसको 141 के ऊपर निकलने पर या फिर नीचे करेक्शन पर, दोनों में से जो लेवल पहले आए तो वहाँ पर आप एंट्री कीजिए। क्योंकि इसमें अगर आप देखोगे तो ये कंटिन्यू आपको यहाँ पर ये प्राइस ये देखिए जा रहा था ऐसे, यहाँ पे स्ट्रगल किया फिर नीचे ये, तो अब इस बार इसने मूव दिया और इस बार इसने क्या किया, ये जो पिछले वाला ये जो लो था यहाँ पर, तो इस लो को इसने ब्रेक नहीं किया, जो इसका 100 का उसके पास नहीं किया। नीचे देखिए ये स्टॉक ऐसा है कि फास्ट मूव होता है, फास्ट रिट्रेसमेंट या आप कहिए डाउन मूव भी फास्ट आता है। तो ऐसे स्टॉक्स में आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का जरूर यूज़ करना चाहिए अगर आप प्रॉफिट में हो तब भी। और इसमें टारगेट आपके देखिए immediately target very short term का टारगेट रहेगा 152 तक और फिर 171, और बड़े टारगेट पोजिशनल इसमें आते हैं तो पोजिशनल टारगेट है 200 से लेकर 230 तक। तो ये, और दूसरा रीजन ये आप यहाँ पे देखोगे क्योंकि इसमें पहले भी देखिए वॉल्यूम तो पहले भी था मूव, बट उसके बाद फिर प्राइस नीचे, यहाँ पर भी वॉल्यूम देखने को मिला, यहाँ भी वॉल्यूम, और अब फिर से यहाँ पे आप देख रहे हो कि वॉल्यूम। तो अगर ये इस बार में भी हो सकता है कि ये कंटिन्यू सस्टेन हो जाए। तो ऐसे स्टॉक्स में जरूरी नहीं होता है कि आपको वॉल्यूम दिखाई दे तो एकदम से आप, अगर आपको रिट्रेस पर भी मिले तो वहाँ पर भी कर सकते हो, क्योंकि काफ़ी ट्रेडर्स होते हैं कि अगर वॉल्यूम आज ज़्यादा है तो एकदम से वो बाइंग कर लेते हैं, तो फिर उसके बाद प्राइस नीचे आ जाता है। तो इस बात का भी आप ज़रूर ध्यान रखें। अब बात कर लेते हैं हम दूसरे स्टॉक की। और दूसरे स्टॉक, और गाइज अगर आपने ये देखिए हमारा चैनल ज्वाइन नहीं किया, फ्री Telegram channel है ये trader vishal sharma के नाम से, इसका लिंक आपको मिल जाएगा। आप चेक कर लीजिए कि आप रियल चैनल में हो या नहीं, क्योंकि काफ़ी फेक Telegram channel भी हमारे नाम से बनाए गए हैं, तो उस बात का आप ध्यान रखें। ये जो 2572 है ये वाला रियल चैनल है और इसकी ये सब्जेक्ट लाइन देख सकते हो आप। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो क्योंकि मैं आपको दिवाली वाले दिन ट्रेडिंग के दिन मैं आपको ऐप के अंदर और गाइस ऐप का लिंक भी आपको मिल जाएगा, भले आपने कोर्स नहीं ज्वाइन करना है तो यहाँ पर हम कभी कभी ये देखिए यहाँ पर आपको डायरेक्ट मैसेज मिलता है ऐप के अंदर, ऐसे बिल्कुल डायरेक्ट मैसेज मिलता है आपको, जो भी हम कभी कॉल देते हैं तो वो फिर आपके लिए और भी ज़्यादा बेनिफिट रहती है। तो ये देखिए जैसे, तो ये बट इसके लिए आपको ऐप को डाउनलोड करके रखना है मोबाइल में, तो वहाँ पे आपको नोटिफिकेशन आ जाती है। तो हम मुहूर्त ट्रेडिंग पर दिवाली के दिन आपको ऐप के अंदर भी और टेलीग्राम पर एक कॉल जरूर देंगे मुहूर्त ट्रेडिंग के डे, तो आप इस बात का ध्यान रखें। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की। नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों, ये भी काफ़ी अच्छा स्टॉक है, काफ़ी अच्छी कंपनी है। दूसरा स्टॉक है फिनोलेक्स केबल। तो इस स्टॉक को भी आप देखोगे तो आपको अच्छे से समझ आएगा कि ये वन साइड मूव हुआ यहाँ पर, या फिर आप दूसरा यहाँ पर ये भी कह सकते हो कि ऑलरेडी इसमें ये देखिए ये हेड एंड शोल्डर का ब्रेकआउट यहाँ पर आया था, बट उस ब्रेकआउट के बाद ये थोड़ा सा ये यहीं पे देखिए 440 पर काफ़ी समय इसने टाइम निकाला, 440 के बार बार टच हो रहा था और ऊपर, तो इस बार इस वीक में थोड़ा फाइनली इसमें क्लोजिंग ऊपर की तरफ देखने को मिली। और इसका जो डेली कैंडल आप देख रहे हो तो डेली कैंडल देखोगे तो ये बड़ा मूव वॉल्यूम के साथ इसमें सिर्फ ये जो फ्राइडे को ही आया, तो इसमें आपने बाइंग कैसे करनी है, या तो ये इन केस अगर नीचे मिल जाता है तो वेल एंड गुड, 460 के आसपास, तो वहाँ पर भी बाई कर सकते हो। तो इसको 2 पार्ट्स में जरूर बाई कीजिए। अगर ये ऊपर निकलता है यहाँ पर ये 500 के ऊपर तब बाई कीजिए, 503 के ऊपर, और नीचे मिलता है तब भी बाई कर सकते हो, क्योंकि ये आप देख रहे हो कि वीकली चार्ट पर प्राइस एक रेंज के अंदर था, एवरी वीक ये ऊपर नीचे टच हो रहा था, बट इस बार लग रहा है कि शायद ये निकल जाए, क्योंकि इसमें अगर जो वॉल्यूम भी आप देख रहे हो तो ये काफ़ी समय बाद देखने को मिल रहा है। तो इस बात का जरूर ध्यान रखें। और जो टारगेट रहेगा वो एटलीस्ट टारगेट आपको 600 तक जाना है। तो ये तो थे दोनों स्टॉक, तो इन स्टॉक्स पर आपने नज़र रखना है। और इसका अगर आप देखोगे तो लाइफ टाइम हाई ये स्टॉक ऐसा है कि 2017 का लेवल अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है। तो इन दोनों स्टॉक्स पर नज़र रखें, स्टॉप लॉस का यूज़ कीजिए। तो Disclaimer भी यही रहेगा मेरा कि मैं सिर्फ आपके साथ लर्निंग एजुकेशन के माध्यम से वीडियो शेयर कर रहा हूँ। प्लीज़ अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लीजिए और अपनी सेल्फ स्टडी जरूर कीजिए, अपना रिस्क मैनेजमेंट देखिए कि आप कितना किसी स्टॉक में लॉस रेस ले सकते हो, उसी के अकॉर्डिंग अपनी बाइंग कीजिए, उसी के अकॉर्डिंग क्वांटिटी अपनी प्लेस कीजिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, because मैं आपके साथ अभी 2 वीडियो और शेयर करूंगा। हो सकता है कि मैं दिवाली की पिक्स अलग से वीडियो शेयर कर दूं, और दूसरा मैं जो swing trading strategy आपके साथ शेयर की थी उसका पार्ट 2 भी आपके साथ अभी शेयर कर दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।